नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आज हम जा रहे हैं बांका जिला के बेलहर प्रखंड में एक डैम अवस्थित है, khandwarini डैम, जो कि बेलहर प्रखंड मुख्यालय से 8 से 10 किलोमीटर की दूरी पर है। ये khandwarini डैम बेलहर पश्चिमी क्षेत्र का सिंचाई का सबसे मुख्य साधन है। वहाँ हम लोग बाइक से अभी बेलहर मुख्यालय से निकल रहे हैं। हमारे साथ में हमारे दो शिक्षक दोस्त हैं, एक रवि सर हैं और एक आनंद सर हैं। चलिए हम जानते हैं, सबसे पहले आनंद सर से जानते हैं कि वहाँ पर क्या-क्या मुख्य चीज़ है, जो जाएंगे वहाँ पर क्या-क्या चीज़ दर्शकों को दिखाएंगे। सर बताइए, अभी हम लोग जो जा रहे हैं khandwarini डैम, उसका क्या मुख्य उद्देश्य क्या है? khandwarini डैम आखिर किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध है, कृपया आप बताइए।
जहाँ तक khandwarini डैम की बात है तो मैं भी पहली बार विजिट कर रहा हूँ khandwarini डैम। जहाँ तक जो भी गए हैं मेरे साथी, उनसे प्राप्त सूचनाओं के अनुसार कह सकते हैं कि ये बेलहर पश्चिमी, जैसा कि आपने पहले कहा कि बेलहर पश्चिमी क्षेत्र का सिंचाई का सबसे बड़ा साधन है और पर्यटकों का भी बहुत बड़ा <clears throat> केंद्र है और बहुत सारे पर्यटक 1 जनवरी और विश्वकर्मा पूजा में बहुत सारे पर्यटक आते हैं घूमने के ख्याल से भी। बांका और आसपास के क्षेत्र में भी khandwarini डैम का नाम है और सब हम लोग उसी का अवलोकन करने फ़िलहाल जा रहे हैं। अभी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी तो है नहीं, लेकिन हाँ, अवलोकन करने के पश्चात बताएंगे कि khandwarini डैम की क्या विशेषता है, khandwarini डैम कब बना और इसका क्या कारण था, इसके बारे में विशेष जानकारी अब वहाँ पर देंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। अब थोड़ा रवि सर से भी हम पूछ लेते हैं। तो सर, चल रहे हैं अभी हम लोग khandwarini डैम, कैसा लग रहा है और वहाँ क्या चीज़ वहाँ विशेष है?
बहुत अच्छा लग रहा है। सबसे पहले तो आपको धन्यवाद कि हम लोग सभी मित्र मिलकर, हम दो शिक्षक और आप सूरज जी और हमारे कैमरा साथ कैमरामैन साथी सुमन जी, सभी मिलकर हम लोग जा रहे हैं। और khandwarini डैम, जैसा कि हमारे आनंद सर ने बताया कि यह एक सिंचाई का सबसे बड़ा साधन तो है ही, साथ ही साथ प्रकृति की गोद में यह बसा हुआ एक ऐसा बांध है जहां पर इस क्षेत्र के, चाहे आप बांका जिले की बात करें या बांका जिले के पड़ोसी जिला एक मुंगेर है और वहाँ की बात करें, वहाँ के सभी लोग जो पर्यटन के रूप में, पर्यटक के रूप में जाते हैं, पर्यटन स्थल का दौरा करते हैं और अच्छा आनंद उठाते हैं। उसे एक नदी निकली है, बेलहरनी नदी, जो कि हमारे बेलहर प्रखंड के पश्चिमी क्षेत्र से होकर गुजरती है और बहुत अच्छा सिंचाई का साधन होने के साथ साथ एक प्रकृति की गोद में बसा हुआ डैम काफ़ी अच्छा लग रहा है। हम लोग सभी जाएंगे, आनंद उठाएंगे, बस।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। चलते हैं अब डैम की ओर, फिर आगे वहाँ की कुछ और विशेषताओं को दिखाते हैं, बताते हैं। तो यहाँ से हम लोग निकल रहे हैं।
अंततः हम लोग पहुँच चुके हैं डैम पर। अपने बेलहर प्रखंड से चले थे और अभी डैम पर पहुँच चुके हैं। जिस तरह से मुझे बताया गया था, क्योंकि मैं फ़र्स्ट बार यहाँ पर आया हूँ, जिस तरह से मुझे बताया गया था कि डैम की खूबसूरती के बारे में, उससे कहीं बेहतर खूबसूरती यहाँ दिख रहा है। मैं अपने कैमरामैन सुमन जी से कहना चाहता हूँ कि कृपया चारों तरफ़ दिखाइए, इधर नीचे दिखाइए किस तरह कितना। हम लोग khandwarini डैम को घूम लिए पूरा और यहाँ पर ये एक khandwarini माँ का मंदिर है। वहाँ पर आ, मैं दिखाना चाहता हूँ, कैमरामैन से बोलना चाहता हूँ, वो khandwarini मंदिर है। वह khandwarini माँ का मंदिर है, वहाँ पर पूजा अर्चना करते हैं लोग और उसके बाद वो इस तरह से धनुषाकार जो बना हुआ है, ये जो राउंड बना हुआ है धनुषाकार, यहाँ के लोकल लोगों से मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर ये धनुषाकार जो डैम बना है क्यों बना है। मैं यहाँ के लोकल लोगों से जानना चाहता हूँ। तो बताइए, ये जो धनुषाकार बना हुआ है, ये डैम khandwarini डैम, इसका क्या तात्पर्य, क्या महत्व है इसका, ये आप कृपया बताइए।
ये मेरी जी ये जो khandwarini माँ का मूर्ति है वहाँ से जब इंजीनियर सब बना रहे थे तो उस समय जब उनको जब बना रहे थे तो सपना आया कि ये जो है हम जहाँ हैं वहीं रहेंगे हमको इधर उधर नहीं खिसकाइए नहीं तो अच्छा नहीं होगा।
जी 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 जी
इसीलिए जो है इंजीनियर तब जो है दिमाग लगा के इधर से बना है धनुषाकार बना है कि khandwarini माँ जहाँ का तहाँ बना हुआ है। और इस ये जो डैम देख रहे हैं ये डैम का जो है मछली बहुत स्वादिष्ट है खाने में भी बहुत अच्छा लगता है।
जी।
आप लोग खा सकते हैं बहुत अच्छा है। यहाँ सालों भर मछली निकलती है।
अच्छा, तो मतलब मतलब यहाँ का जो इंजीनियर था, ये डैम बनाने के लिए जो इंजीनियर आए हुए थे, उसको मतलब स्वप्न आया कि ये जो khandwarini मंदिर जो है माँ का जो वहाँ पर दिख रहा है आप लोगों को, मतलब वो स्वप्न दिया इंजीनियर को कि मैं यहाँ से कहीं भी दूसरे जगह पर नहीं जाऊँगी, जिसके कारण कि इस डैम को धनुषाकार गोल बनाया गया, उस मंदिर को ज्यों का त्यों रखा गया।
हाँ सपना है। हाँ। नहीं जाऊँगा। ये
तो चलिए
और वहीं उसका जो है बना दिया जीर्णोद्धार किया गया वहीं पर।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। तो मैं दर्शकों को बता देना चाहता हूँ कि ये जो khandwarini डैम जो है, इसको बेलहरना जलाशय योजना के तहत जाना जाता है। बेलहरना जलाशय जो है, यहाँ पर एक मंदिर है जो khandwarini माँ का मंदिर है।
इस हाँ।
वहाँ पर, यहाँ पर जब जब इंजीनियर लोग आए कि यहाँ पर जलाशय को बांधने के लिए, डैम को बांधने के लिए तो इसमें उसको एक स्वप्न आया कि मैं जहाँ हूँ वहीं पर रहूँगी, जिसके कारण कि ये जो डैम का ये जो ये बांध्याकरण हुआ, जो बांधा गया डैम को, वो इसको धनुषाकार बांधा गया, क्योंकि नीचे वो मंदिर है। अगर सीधा बांधा जाता तो वो मंदिर को टूटने का डर था, मंदिर मंदिर हट जाता और मंदिर को ऊपर लाया जाता।
हट जाता मंदिर ऊपर हो जाता।
लेकिन उसको स्वप्न के कारण ये डैम को धनुषाकार बांधा गया और वो मंदिर नीचे ही रह गया। इसीलिए इस डैम का बहुत ही महत्वपूर्ण ये जगह है, जहाँ की ये माँ khandwarini भी है और ये डैम बहुत ही मनमोहक है और इसको सभी दर्शकों को हाँ माँ माँ khandwarini का महिमा अपरंपार है, जिसके कारण इस डैम को धनुषाकार बनाया गया और इसीलिए ये बहुत ही रमणीक स्थल है।
माँ khandwarini का महिमा भी बहुत अपरंपार है।
सभी लोग से मैं निवेदन करूंगा कि इस डैम को आकर के घूमें और आनंद लें। वंदे मातरम।